नमस्कार, नवभारत टाइम्स में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करते हैं nitish kumar की, क्योंकि पूरी, पूरे देश में उनकी चर्चा हो रही है और उनकी छवि पर चर्चा हो रही है। पुराने कही हुई बातें सामने आ रही है, सांप का केचुल, palturam और न जाने क्या क्या। तो अगर अपनी छवि kursi kumar वाली उनकी बनी है तो इसके लिए नीतीश खुद जिम्मेदार हैं। कोई हो भागीदार, बिहार में Nitish Kumar जैसे जुमले अभी आप देख रहे होंगे, उस पर चुटकियां भी ले जा, ली जा रही हैं, तो उसका पर्याप्त कारण है। आज ये साबित हो गया है कि nitish kumar भ्रष्टाचार, धर्मनिरपेक्षता और अपराध, इन तीनों से समझौता कर सकते हैं। उनकी छवि गयाराम से कम नहीं साबित हुई है। जब tejashwi yadav आईआरसीटीसी घोटाले पर कोई सफाई नहीं दे पाए थे, आपको याद होगा 2017 की बात है, तो nitish kumar ने जीरो टॉलरेंस की आड़ में महागठबंधन तोड़ दिया था। तब पटना के हर कार्यक्रम में nitish kumar थ्री सी की चर्चा करते थे। ये क्या था थ्री सी? करप्शन, कम्युनलिज्म और क्राइम। वो दावा करते हैं कि इन तीन चीजों से वो कभी समझौता नहीं कर सकते, इस पर जीरो टॉलरेंस है। और आज जब वो दोबारा पलटी मारकर tejashwi yadav के साथ सरकार बनाने जा रहे हैं, तो लालू यादव राबड़ी परिवार में क्या बदला है? किसी एक मामले में भी अदालत ने क्लीन चिट दी है क्या? नहीं। इसके उलट लालू यादव का पीकदान उठाने वाले भोला यादव ईडी के रडार पर हैं। हाल ही में रेड पड़ा, उन पर जमीन लेकर रेलवे में भर्ती कराने का आरोप है, तब जब लालू प्रसाद यादव यूपीए सरकार में रेल मंत्री हुआ करते थे। इसके अलावा जमीन घोटाला, मॉल मिट्टी घोटाला, आपने तमाम घोटाले सुने होंगे, जिसके कारण nitish kumar अलग हुए थे और पुराने साथी बीजेपी से जुड़े थे 2017 27 जुलाई को। अपराध पर तो नीतीश पर बवाल या सवाल सबसे ज्यादा tejashwi yadav नहीं उठाए। हाल ही में उन अगर शाम हो जाए बिहार में तो आप सुरक्षित हैं कि नहीं, वो समझ में नहीं आता कि हम क्या 90 के दशक में चले गए हैं। एटीएम से निकलिए तो खबर आती है कि पैसे लूट लिए गए। बाइक जो कभी पहले सीडी हंड्रेड आपने सुना होगा लूट ली जाती थी, आज आप ग्लैमर लेके निकलिए शाम को लूट लिया जाएगा। मैं ब्रांड के नाम लेने का म-, मतलब ये नहीं कि उन, उनको इंडोर्स कर रहा हूँ, ये समझ लीजिए, भावनाओं को समझिए। तो ये तो साफ हो चुकी है कि बतौर सीएम नीतीश का ये आखिरी कार्यकाल है। उनके पास 2024 में खोने के लिए कुछ नहीं होगा जब लोकसभा चुनाव होंगे, या तो वो रिटायरमेंट लेंगे या दिल्ली कूच करेंगे। आज अगर वो सिद्धांतों से समझौता कर रहे हैं तो इसीलिए, अगर रिटायर हुए तो कोशिश करेंगे पार्टी प्रासंगिक बनी रहे और वो पर्दे के पीछे से पार्टी चलाएं। ये मैं उस वक्त की बात कर रहा हूं अगर वो पीएम कैंडिडेट नहीं बनते हैं, लेकिन अभी तो चाह वही है।
Nitish Kumar सिर्फ और सिर्फ खुद फैसला लेते हैं, ये भी आप समझ लीजिए। बाकी मौन सहमति पूरी पार्टी की होती है। तकनीकी तौर पर 2013 में भी और 2022 में भी वो विधायकों और सांसदों की बैठक बुलाते हैं, अपना फैसला सुनाते हैं, बाहर आने पर बताते हैं कि सभी विधायकों और सांसदों ने एक मत से उनको कहा एनडीए से अलग हो जाओ, और मैंने तुरंत वो फैसला मान लिया, अब देर करने का सवाल नहीं है। अरे ऐसा था तो अब तक किसी विधायक या सांसद ने मुंह क्यों नहीं खोला? दरअसल सच्चाई इसके उलट है, लेकिन मजबूरी भी है। वो अपने नेताओं के उस घुटन को भूल गए जो लालू के साथ रहते महसूस हो रही थी और जिसे अलग होने के बाद जग जाहिर किया गया था बाकायदा 2017-18 में कि हमें घुटन हो रही थी लालू के साथ। नीतीश कितना छुपाएंगे? जॉर्ज फर्नांडिस, शरद यादव, प्रशांत किशोर, पवन वर्मा या आरसीपी सिंह, ट्रेंड सेट हो चुका है। जो नीतीश को उनकी मर्जी के खिलाफ सलाह देगा वो नपेगा। इसमें कोई शक नहीं कि जिस स्टाइल से ममता बनर्जी या मायावती पार्टी चलाती हैं वही स्टाइल Nitish Kumar का है। जिस तरह के आरोप नरेंद्र मोदी पर लगाए जाते हैं, मैं कह रहा हूं आरोप लगाए जाते हैं, कार्यशैली क्या है ये हम सब जानते हैं। और Nitish Kumar को तो सीधे-सीधे हिटलर शाही, तानाशाही से पार्टी चलाने का अंदाजा और अनुभव है। तो रही बात भाजपा से अलग होने की और उसके कारणों की, अगर नीतीश को लगता है कि भाजपा उनकी पार्टी को तोड़ने की साजिश रच रही थी, उन्हें कमजोर किया जा रहा था, वो तेजस्वी के साथ जाकर मजबूती खोजने के बदले जनता के पास चले जाते, क्योंकि दावा तो वो यही कर रहे हैं कि बिहार की आवाम ने Nitish Kumar के नाम पर वोट किया। फिर पांच साल में दूसरी बार जनादेश की चोरी क्यों कर रहे हैं Nitish Kumar? आपको याद होगा सत्रह में भी उन्होंने यही किया, लालू के साथ चुनाव लड़े, आरजेडी के वोट बैंक से बहुमत मिला और फिर बाद में उन्होंने उन्हीं को दगा दिया। माने बड़ा आश्चर्य होता है जब ललन सिंह कहते हैं कि आरसीपी सिंह को बिना पूछे भाजपा ने मंत्री बना दिया। सीएम पार्टी के नेता भी हैं Nitish Kumar, वो चाहते तो एक चिट्ठी लिख देते पीएम को, बता देते अमुक को मंत्री पद से हटा दो। राज्यसभा के लिए दोबारा नामित नहीं करना, फिर परोक्ष तरीके से जब छः महीने का पीरियड खत्म होने वाला हो उससे पहले मंत्री पद से हटने पर मजबूर करना, ये मुझे लगता है इसकी ज़रूरत ही नहीं थी। तो साफ है कि ये उनके घर के भीतर की लड़ाई है। Nitish Kumar ने अवसरवादी राजनीति में एक नया कीर्तिमान स्थापित कर लिया है, राज्य में ही नहीं पूरे देश में। मुझे लगता है कि मायावती के अलावा और किसी पार्टी के नेता ने इतना गठबंधन बदल नहीं किया होगा। अब बिहार की जनता तो क्या, उनको तो मौका चाहिए, कब मौका मिलेगा ये तो आगे वक्त बताएगा। नीतीश के इस फैसले पर अपना फैसला वो लेकिन जनता सुनाएगी जरूर। अभी अगर वो हिम्मत दिखाते Nitish Kumar, विधानसभा भंग करते, नया जनादेश पाते तो शायद बात और होती, लेकिन उनको भी सच्चाई पता है, जनादेश चुराने की परंपरा जो उन्होंने शुरू की है वो बेहद खतरनाक है। खुद tejashwi yadav और लालू यादव ये डर जाहिर कर चुके हैं। लालू ने तो नीतीश को सांप का केंचुल करार दिया था जो हर दो साल बाद चोला बदल लेता है। इससे अंदाजा लगता है कि बिहार में Nitish Kumar की छवि अब कैसी हो गई है।
बिहार की जनता ये सारा नाटक देख रही है। नीतीश को इसका खामियाजा भुगतना पड़ सकता है। नब्बे के दशक में लालू से अलग समता पार्टी जब उन्होंने बनाई थी तो शहरी पढ़ा लिखा वोटर इंजीनियर नीतीश के साथ गया था। मैं बता रहा हूं, जब उस कथित जंगल राज की चर्चा होती है, एक साफ सुथरा व्यक्ति, बहुत बेदाग छवि nitish kumar की थी। जब नीतीश गांव देहात में घुसे तो उन्होंने साफ कहा कि लालू ने सामाजिक न्याय की सफल लड़ाई लड़ी, अब आगे क्या होगा इसको देखना चाहिए। तो उन्होंने मंडल से आगे का रास्ता दिखाया, वो था डेवलपमेंट का, सुशासन का। जनता त्रस्त थी तो शहर और देहात दोनों ने नीतीश मॉडल को पसंद किया। जैसे जैसे गांव की सड़कें चमकने लगी, बिजली की रोशनी फैलती गई, वैसे वैसे लालटेन बुझता गया। जी हाँ, लालू के लालटेन की बात मैं कर रहा हूं। इस दौरान आपको याद होगा, या जो अब इस राजनीति को देख रहे हैं परिवर्तन को, उस समय अटल बिहारी वाजपेयी, लाल कृष्ण आडवाणी, अरुण जेटली, उनकी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका थी बिहार के बदलाव में। केंद्र में मंत्री रहते nitish kumar भाजपा आला कमान के काफी करीब थे। कहा जाता है कि जेटली ने खुद अटल जी से कहा था कि लालू को उखाड़ फेंकने के लिए नीतीश को चुनाव से पहले सीएम उम्मीदवार घोषित करना चाहिए। और 2000 में चूक हो गई थी, 2005 में फरव-, जो शुरुआती चुनाव हुआ था उसमें कोई फैसला नहीं हो सका, फिर अक्टूबर में वही हुआ। nitish kumar गठबंधन के नेता के तौर पर पहले ही प्रोजेक्ट किए गए। लालटेन की लौ इसके बाद 2010 में तो खत्म ही हो गई थी जब आरजेडी 22 सीटों पर सिमट गई, लेकिन 2015 में इसी nitish kumar ने मोदी विरोध के नाम पर लालटेन की लौ तेज कर दी। बाद में पश्चाताप करते हुए नीतीश कहते रहे कि 15 से 17 एक भूल थी। अब अंदाजा लगाइए 2022 के फैसले को जनता के सामने जस्टिफाई करना उनके लिए कितना मुश्किल होगा। तो ये बिहार की राजनीति पर आज आ, मेरा जो व्यक्तिगत विचार था वो यही था। हम अगले टॉपिक के साथ शुक्रवार को फिर आपके सामने रूबरू होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।